हेलो एवरीवन, जो मैंने पहले ब्लॉग डाला है ये उसके बाद का पार्ट है। तो यहाँ पर मैं सोनी को सुला रही थी तो वो सोई नहीं, तो फिर मैं उसके लिए एप्पल कट कर दूँगी और दादू भी खा लेगा, तो वो दोनों खा लेंगे। और फिर दादू कहने लगा मम्मी मुझे चावल खाना है, तो फिर मैंने उसके लिए चावल बनाए थे। तो वो घी घी के साथ खा लेता है, उसमें घी डाल दो ना तो ऐसे दूध के साथ नहीं खाता है, और कुछ भी मतलब ऐसा सब्जी के साथ भी नहीं खाता है, सिर्फ दाल वगैरह होती तो उससे खा लेता है। और यहाँ पर देखिए एप्पल कट हो गया है, मैं उसको दे दूँगी ले जाके। और एक्चुअली मैं ना मैं सारा काम इंडक्शन में कर रही हूँ, और ये ये इसमें है ना, मतलब ये वाला इंडक्शन में ये कुकर आता नहीं है, तो इसको फिर मैं इसी में मतलब गैस में ही बनाऊँगी ऐसा। तो यहाँ पर मैं चावल निकाल लूँगी और फिर दादू के लिए चावल बनाऊँगी और फिर मुझे हलवा बनाना है। एक्चुअली मैं ना मुझे फिर याद आया, मैंने देखा डब्बे में मुझे खीर बनाना था, तो फिर है ना डब्बे में जाके देखा तो डब्बे में चीनी नहीं है, चीनी ख़त्म हो गई। और मुझे याद भी नहीं आया एक दिन पहले कि हम लेके आ जाए। अभी भी ला सकते हैं पर मॉर्निंग में अब मेरा मन नहीं कर रहा था, तो फिर गुड़ भी रखा था, तो मैंने कहा चलो इससे काम चला लेते हैं। तो फिर मैंने गुड़ का ही हलवा बनाया था सूजी का। तो यहाँ पर मैं चावल चढ़ा दूँगी और फिर इसके बाद हलवा बनाने की तैयारी करूँगी ऐसा। तो वीडियो में आगे बने रहिए, वीडियो अच्छी लगे तो।
यहाँ पर देखिए मैंने मतलब नारियल को किस कर लिया है, तो मैं ये नारियल ही डालूँगी, बाकी कुछ नहीं डालूँगी ज़्यादा। और ये गुड़ रखा है, ये गुड़ डालूँगी और इलायची। तो मतलब खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हो रखा था, अच्छा लग रहा था। पहली बार बनाया था मैंने गुड़ का हलवा, पर काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो यहाँ पर मैं इसको अच्छे से कर लूँगी बारीक। और यहाँ पर देखिए सूजी भी हो गई थी, इसमें मैंने पानी डाल दिया, इसको अच्छे से मिक्स कर लूँगी। और फिर इसके बाद गुड़ उसमें डाल दूँगी मैं। और अभी इसका वाइट कलर है और गुड़ डालने के बाद पूरा चेंज हो जाएगा उसका कलर, पर खाने में अच्छा लग रहा था ऐसा। तो यहाँ पर देखिए मेरा हलवा बन रहा है। और फिर उसके बाद मैं बाकी के काम करूँगी। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा घी और डाला है, पहले भी मैंने घी में सेका था उसको, फिर उनका थोड़ा सा और डालते हैं, अच्छा फ्लेवर आएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। एक्चुअली मैं ना बच्चे इतने मस्ती करते हैं ना, तो मैं कुछ भी मतलब वीडियो वगैरह शूट नहीं कर पाती हूँ उनकी वजह से, तो उन्हीं की आवाज़ आ रही होगी आपको। यहाँ पर देखिए हलवा बनके एकदम रेडी है और कितना अच्छा लग रहा है ना। और ये दादू के चावल भी बन गए हैं। और यहाँ पर दादू को मैं दे दूँगी चावल घी डाल के। एक्चुअली उसमें घी मैंने पहले ही डाल दिया था अच्छे से मिक्स करके, क्योंकि वो है ना दूध से भी नहीं खाता है, वो सब्ज़ी वगैरह से भी नहीं खाता है, वो बोलता है मुझे अच्छा नहीं लगता है। यहाँ पर देखिए मैंने आलू भी चढ़ा दिए थे, क्योंकि ना कुकर में मैंने चावल बना लिए थे, तो फिर आलू कैसे बॉईल करना है, इस वजह से फिर मैंने है ना इसमें कढ़ाई में ही रख दिया था। और यहाँ पर मैं आटा भी लगा लूँगी। और आटा यहाँ पर है ना ये आटा लग जा लगा के मैं रख दूँगी सेट होने के लिए। और क्या है ना, ये सोनी भी रो रही थी और मैंने आलू रख दिए बॉईल होने के लिए।
तो फिर उसको भी मुझे ना बीच बीच में देखना पड़ता है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी, चिड़चिड़ कर रही थी, क्योंकि मैंने मॉर्निंग में भी पूजा वगैरह कर रही थी तो वो एकदम गोदी गोदी कर रही थी, इस वजह से तो फिर मुझे उसे गोदी में लेना पड़ा। यहाँ पर थोड़ी सी मैं अजवाइन डालूँगी आटे में और थोड़ा सा नमक और हल्दी भी डालूँगी, उससे ना थोड़ा मुझे अच्छा लगता है ऐसा। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है अजवाइन, उसके बाद हल्दी और नमक डाल दूँगी और उसके बाद आटा लगा लूँगी। एक्चुअली में ना इसके पापा तो गए हैं ड्यूटी, और मतलब अभी है ना मतलब ऐसा है हमारा कि अभी डेली का हमारा रूटीन सेट हो गया है कि मतलब एक दिन है ना रेस्ट मिल जाता है घर में, क्योंकि उनके चौबीस घंटे की ड्यूटी है, तो मतलब एक दिन रेस्ट हो जाता है और फिर दूसरे दिन वो मॉर्निंग में आते हैं, सात बजे समथिंग आते हैं। तो फिर हम बच्चों को लेके जाते हैं गार्डन में थोड़ा घुमाने के लिए उनको, ताकि उनको भी अच्छा लगे। और फिर इसके पापा भी उनका रनिंग कर लेते हैं जब तक मैं अपने बच्चों को देखती हूँ, और खेलते रहते हैं वो दोनों ऐसा। और फिर उसके बाद है ना थोड़ी फिर उसके पापा देखते हैं बच्चों को, फिर मैं रनिंग करती हूँ थोड़ी बहुत। मैं तो बहुत कम करती हूँ क्योंकि मुझसे ना हो ही नहीं पा रहा है आजकल। क्या है ना मतलब ऐसा लगता है कि पता नहीं <laughs> कितनी बूढ़ी हो गई होंगी मैं, क्योंकि है ना एकदम रनिंग करने को बनता ही नहीं, एकदम इतनी थक गई हूँ ना, क्योंकि घर ही घर में रह रह के ना एकदम अपना हालत पूरी बिगाड़ ली है मैंने ऐसा। तो है ना थोड़ा मतलब अपना योगा वगैरह रनिंग वगैरह करो ना तो ठीक रहता है। पहले मैं करती थी जब दादू नहीं था तो उसके पापा और हम मॉर्निंग में जाते थे, पर अभी है ना मेरा ऐसा हो गया है कि एकदम घर ही घर में, तो इस वजह से ना तो हम ये रूटीन सेट हो गया है। तो अब आज तो उसके पापा नहीं हैं, अब कल आएंगे तो कल मॉर्निंग में हम लोग जाएंगे गार्डन में घूमने के लिए। डेली लेके जाते बच्चों को, फिर रात में अभी माता जी का है तो उनको थोड़ा दर्शन करा लाते हैं, मेले में भी घुमा के लेके आते हैं, तो बड़ा अच्छा लगता है ऐसा। और उसके पापा तो है ना अभी मतलब फुल मतलब फुल डाइटिंग पे चल रहे हैं, जो अंकुरित जो चने वगैरह मूंग होते हैं ना तो यही खाते हैं। वो खाना भी ना आधे से भी आधा कर दिया है, खाना भी मतलब बहुत कम कर दिया है, क्योंकि ना उनका वेट जो है ना बहुत ज़्यादा बढ़ चुका था और अभी उन्होंने ना पंद्रह किलो उनका वज़न कम किया है और अभी उनको और करना बाकी है। इस वजह से ना वो अभी मतलब बहुत कम ले रहे हैं और मिर्च मसाला है ना बिल्कुल भी मतलब कम ही खाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये पूड़ी वगैरह तो वो खाते नहीं हैं। तो अभी है ना नवरात्रि का टाइम है तो फिर मुझे डेली भोग लगाने को चाहिए होता है, तो इसलिए ना हम सबके लिए बना लेते हैं, तो हम भी खा लेते हैं एक टाइम ऐसा। तो यहाँ पर देखिए मेरी सब्ज़ी एकदम रेडी है बनके, अच्छी लगी थी सब्ज़ी, इसमें मैंने मसाला नहीं डाला है, बस ऐसे। और है ना टमाटर भी नहीं था, एक ही था, तो उसमें मैंने मैनेज कर लिया। अब कल जब हम जाएंगे मॉर्निंग में तब मार्केट से लेके आएंगे कुछ सब्ज़ी वगैरह ऐसा। तो यहाँ पर देखिए मेरी सब्ज़ी बन गई है, बस इसमें उबाल आना बाकी है।
ये देखिए उबाल आ गया है सब्जी में और देखने में भी काफ़ी अच्छी लग रही है, खाने में भी अच्छी लग रही थी ऐसा। तो यहाँ पर सब्जी हो गई है मेरी और अब मैं पूड़ी बनाने की तैयारी करूँगी। तो मैं पहले भोग के लिए बना लूँगी, अलग निकाल के रख लूँगी। एक्चुअली मैंने लोइयाँ वगैरह बना ली थी और फिर उसके बाद मैं बेल बेल के रख लूँगी ना। तेल गरम भी हो रहा है इस वजह से। तो एक्चुअली ये है ना, उसका तेल है सरसों का, तो उस तेल में ना एकदम मेरे को है ना इतना रोना आता है ना, आँखों में एकदम बहुत जलता है ये तेल, तो बहुत ज़्यादा ही मेरे आँखों में जल रहा था, तो मेरे को रोना आ रहा था। तो यहाँ पर देखिए पूड़ियाँ एकदम बन के रेडी है। तो मैंने ना भोग के लिए बनाई थी पूड़ी और फिर अपने लिए ना ये सोनी थोड़ी सी रो भी रही थी बीच में, तो फिर उसको मतलब देखना करना, तो इसलिए ना मैंने जल्दी जल्दी थोड़ी हमारे लिए मोटी मोटी पूड़ियाँ बनाई थी मैंने। तो यहाँ पर देखिए मैं सारी पूड़ियाँ निकाल लूँगी और फिर तब तक के ब्लॉग में ऐसे ही बने रहिए आगे।
ये देखिए दोस्तों, भोग की थाली एकदम रेडी हो गई है और मैंने कंडा लगा दिया है, उसको हो जाएगा। उसके बाद मैं फिर भोग लगाऊंगी। ये देखिए, और सोनी भी पता है बीच में आ गई थी, मैं जब पूड़ी बना रही थी तो वो रो रही थी ऐसा। तो यहाँ पर देखिए अभी थोड़े बहुत बर्तन रखे हैं, इनको मुझे वॉश करना है। ये यहाँ पर देखिए कंडा बस होने वाला है।